किसी ने सच ही कहा है कि दुनिया में माँ से खूबसूरत शब्द और कुछ नहीं है। माँ का स्थान हम सभी के जीवन में सबसे ऊपर और खास होता है। माँ के प्यार, त्याग, सुरक्षा, देखरेख, सेवा के प्रति सम्मान व्यक्त करने के लिए भारत में हर वर्ष मई माह के दूसरे रविवार के दिन मातृ दिवस मनाया जाता है। राजधानी शिमला में भी बीते दिन रविवार को सभी ने अपने अपने अंदाज में मदर्स डे मनाया। वहीं स्वयंसेवी संस्था कारवां सोसाइटी द्वारा भी एक अलग अंदाज में मदर्स डे मनाया गया। कारवां सोसाइटी द्वारा खलीनी के मधुवन में साफ सफाई कर धरती माँ को स्वच्छ व सुंदर बनाए रखने का संदेश दिया गया। इस दौरान संस्था के अध्यक्ष ईशु ठाकुर ने कहा, आज जंगलों की स्थिति बहुत ही दयनीय होती जा रही है। उन्होंने बताया कि लोगों की लापरवाही के कारण आज जंगल कांच के जंगल बनकर रह गए हैं। ईशु ने बताया कि उनकी संस्था द्वारा खलीनी वार्ड के पार्षद पूरनमल के साथ मिलकर पहले भी कई बार जंगलों की सफाई की गई। वहीं उन्होंने कहा कि आज पूरा विश्व कोरोना महामारी से जूझ रहा है। ऐसे में उन्होंने सभी से अपील की है कि वे वनों का संरक्षण करें और व्यर्थ में जंगलों में कूड़ा न फेंकें। वहीं उन्होंने जिलाधीश आदित्य नेगी से रात के समय शहरों में अवैध रूप से डंपिंग करने वालों पर भी सख्त कार्रवाई करने की मांग की है। आपको बता दें, पौधों का मानव जीवन में बहुत महत्व है। पौधे हमारे जीवन के रक्षक हैं और वृक्ष पर्यावरण संरक्षण में मदद करते हैं। पेड़ पौधे वायु प्रदूषण कम करने में हमारी सहायता कर पर्यावरण को शुद्ध करते हैं। हमारे दैनिक जीवन में उपयोग होने वाली वस्तुओं में पेड़ों का बहुत महत्व है। जितने अधिक पेड़ होंगे, पर्यावरण भी उतना ही शुद्ध रहेगा। ऐसे में कारवां सोसाइटी के अध्यक्ष ईशु ठाकुर ने सभी लोगों से वनों का संरक्षण करने व ज्यादा से ज्यादा पौधारोपण करने की भी अपील की।
एक मुहिम चलाई है खलीनी के जो आसपास के जंगल है, उसको हम साफ़ सफाई कर रहे हैं उसकी, क्योंकि जो हमारे जो जंगल है वो बिल्कुल ही कांच के जंगल बन चुके हैं। तो उसमें क्या है, लोग बॉटल्स फेंक रहे हैं रात को, जैसे लोग फेंकते हैं। पहले हमने एमसी के साथ भी मिलकर इसको साफ़ सफाई कराई थी, जो हमारे यहाँ के काउंसलर है पूरन मल जी, तो उनने भी हमारा सहयोग किया था। तो इस टाइम पे कोविड में जब हम सारे लोग घरों में कैद है, तो हम क्या कर सकते हैं, जो हमारे तो ज़्यादा लोग नहीं, क्योंकि कोविड का एक प्रोटोकॉल है, ज़्यादा दो से तीन लोग आप इकट्ठा हो और जितने भी जंगल है आसपास उसमें आप लोग साफ़ सफाई कर सकते हैं। ताकि अभी आप देख रहे होंगे जितनी भी ये महामारी है, जैसे दिल्ली हो गया, मुंबई हो गया, बड़े बड़े शहरों में महामारी बिल्कुल फैली है, क्योंकि वहाँ पे पेड़ जो है बिल्कुल भी नहीं है, पेड़ पौधा। हमने यहाँ पे हमारी जो सोसाइटी है कारवां सोसाइटी, उसने बार बार एक अपील की है लोगों से कि आप जंगलों में एक तो कूड़ा ना फेंकें और बढ़ चढ़ कर कारवां सोसाइटी के साथ आप आए, और ताकि आप इस मुहिम के साथ जो हमारे मिशन ग्रीन है 2020, पिछले साल भी हमने लगभग लगभग सात हज़ार पौधा लगाया और हमने पौधा तो लगाया, पर हमने उसके साथ साथ एक मुहिम ऐसी चलाई जहाँ पे भी जो हम पौधा लगा रहे हैं उसकी हम केयर कर सके। जहाँ भी अब ये जैसे इस मेरे जो बैक साइड जंगल है हमारे खलीनी में, हमने 125 पौधा लगाया था, तो 121 पौधा अभी चल रहा है। जो चार बिल्कुल सूख चुके हैं उसको हम रिप्लांटेशन करेंगे, क्योंकि आपको पता है जैसे ऑक्सीजन की कमी है।
और थोड़ा हम इसको जोड़ेंगे कोविड से भी, क्योंकि हम जो आसपास हमारा जो इलाका है वो बिल्कुल जो हमारा शुद्ध हमारे को वातावरण मिल रहा है। तो उसमें मैं लोगों से यही अपील करूँगा कि जो आप आपके आसपास के जंगल है उसमें आप कूड़ा ना फेंकें।